साथियो नमस्कार आप देख रहे हैं यूनिक मैडिसन यूटूब चैनल साथियो आज की इस वीडियो में हम इस डिलोस पास सस्पेंसन के बारे में जानेंगे ये बच्चों को दी जाने वाली मैडिसन है और ये किस तरह की मैडिसन है इसके फायदे बच्चों को मिलते हैं और बच्चों को डॉक्टर ये मैडिसिन कब प्रेस्क्राइब करते हैं यानि बच्चों को ये किन-किन बीमारी में दी जाती है तो दोस्तों ये बहुत सारी information आपको इस वीडियो में मिलने वाली है आप वीडियो को लगतार देखते रहे और दोस्तों अगर आप पहली बार चैनल पर आए हैं तो आपका अपना चैनल है यूनिक मैडिसन इसे सब्सक्राइब कर लीजे ताकि आपको इसी तरह से नई नी जानकारी वाले वीडियो मिलते रहे हैं तो चलिए वीडियो सुरू कर लेते हैं दोस्तों ये जो डिलोपास ओरल सस्पेंशन मैडिसन है ये बच्चों को मेंली जो इसका यूज है वो पेट से संबंदित बीमारियों के लिए किया जाता है देखिए जब हमारे घरों में छोटे छोटे बच्चे होती है और जब उनक पेट में मरोडन होती है पेट में जक्रन होती है उनको मरोडन होती है क्रैम पाते है इस टमक पेट होता है मतलब पेट दर्द होता है कॉलिक होता है बेबीज में और उनको जब एक्स्ट्रा गैस बनने के कारण यानि एक्स्ट्रा एसिडिटी की बजह से जो एबडोमिन मे पेन लगा रहता है, गैस पास नहीं होती है, पेट फूलने लगता है और साथी बच्चों को खटी डगा रहे आती है और साथ साथ गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल इंफेक्शन वगेरा हो जाता है तो इस तरह की जो बिमारी होती है इनके ट्रीटमेंट के लिए डॉक्टर के दुआरे ये मैडिसी जाती है, बहुत पॉपिलर मैडिसन है क्योंकि दोस्तो इसका जो साल्ट है इसके वारे में भी मैं आपको सारी चीज़ें बताऊंगा ये काफी यूनिक हो जाता है, बहुत अच्छा और एफेक्टिट साल्ट है और बहुत अच्छा रिलीव करता है दोस्तो इसके साथ ही साथ ये बच्चों में इटेवल बाउल सिंड्रोम नाम की जो बीमारी होती है, प्रॉबलम होती है उसको खतम करता है और साथ ही इस टमक में जो एक्ष्ट्रा गैस बनती है उसको एब्जॉफ करने का काम करता है तो इस तरह से ओवर अगर हम बात कर लें तो बच्चों के पेट से संबंदे जो भी समस्याएं होती है उनके ट्रीटमेंट के लिए डॉक्टर के द्वारा ये दबाई दी जाती है दोस्तों ये दूद बगेरा पलट देते हैं, इंडाइजेसन की समस्या होती है उस समय भी बच्चों को काफी आराम देती है, ये मैडिसन काफी लाव करती है तो इस तरह से इस मैडिसन के फाइदे हो जाते है अब दोस्तों थोड़ा सर समझ लेते हैं कि इसमें ये किस तरह की मैडिसन है और कैसे काम करती है दोस्तों ये डाई साइकलोमीन हाइडरोक्लोराइड और साइमेथिकॉन का एक कॉंबिनेशन मैडिसन है जो की oral suspension की form में है यानि बच्चों को ये oral root से दिया जाता है सिरफ है ये तो इसमें क्या होता है कि diceclomine hydrochloride का जो main काम होता है वो बच्चों के पेट में जो cramp आती है जो मरोडन उठती है उसको खतम करने का काम होता है और cymethicone ये जो extra gas बनती है उसको absorb करती है साथ ही digestion को बनाती है और साथ ही साथ जो बच्चों का पेट फूलता है उसको खतम करती है खटी डकार को खतम करती है क्योंकि ये सारी चीजे gas से related हो जाती है तो बच्चों का जो पेट फूलना होता है gas बनना होता है बच्चे बार बार पतले दस्ट जैसे करते हैं तो लेटरीन उनको आती है तो ये इस तरह की समस्या को खतम करती है तो overall जब ये दोनों साल्ट मिल जाते हैं तो ये बहुत अच्छी medicine बन जाती है और बहुत अच्छा बच्चों को आराम देती है अब दोस्तों समझ लेते हैं इसकी किस तरह से composition है तो इसका जो हर एक 5 ml का contain होता है यानि इस medicine का जो 5 ml का contain होगा यानि 5 ml दबाई के अंदर डाइसाइक्लोमिन हाइडरो क्लोराइड इंडियन फार्मोकोपिया के according 10 mg की मात्रा में और साथ ही साइ मेथिकोन इंडियन फार्मोकोपिया के according 40 mg की मात्रा में होती है और इसमें इसके साथ मिला जाते हैं फ्लेवर्ड सीरप बेस दोस्तों फ्लेवर्ड सीरप बेस QS होते है यानि quantity sufficient होते है इस दबाई की मात्रा को बढ़ाने के लिए इसको बलकी करने के लिए QS यानि quantity sufficient use किया जाते हैं तो गाईज ये इस तरह से medicine का composition हो जाता है अब समझे लेते हैं तोड़ा इसकी dose के बारे में तो हमेशा जो red strip medicine होती है इन पर dose कभी mention नहीं होती है क्योंकि dose जो है डॉक्टर के अनुसार दी जाती है डॉक्टर बच्चे की इस्थिती को देखते हैं उसकी बीमारी को देखते हैं और उसको कितनी किस तरह की problem है और साथी साथ बच्चे की age क्या है उसका body weight क्या है कितनी medicine बच्चे को दी जा सकती है तो ये सारे जो factors होते हैं सारी चीज़ों को माब तोल करके ही doctor medicine prescribe करते हैं तो ऐसे कभी भी खुद से आपको medicine नहीं देनी होती है क्योंकि ये schedule age category वाली medicine है तो कभी भी खुद से आपको नहीं देनी है और नहीं medical store को बिना परचे पर इसको sale करना चाहिए दोस्तों इस medicine को use करने से पहले अच्छी तरह से आपको shake करना है यानि हिलाना है ताकि ये जो composition है वो gravity की बज़े से bottom में बैठ जाता है और जब अगर आप बिना हिला के देते हैं तो ये दवाई की एक सही dose बच्चे को नहीं मिल पाती है अगर आप इसको shake करके देते हैं तो ये medicine का जो composition है वो अच्छी तरह से आपस में mix हो जाता है और फिर एक सही dose बच्चे को इस major cup की मात्रा से दी जाती है तो बच्चे को बहुत अच्छा आराम मिलता है और बच्चा जल्दी ठीक हो जाता है गाइज इसको manufacture किया है स्विस बायो टेक ने और यहां इसका license number है और साथी साथ इसका MRP यह है 52 रुपीज में आपको यह मिल जाती है पांच दो हजार तेईस तक इसकी life है तो इस तरह से यह medicine की बात हुई इसकी basic information की बात हुई बच्चों को दिया जाने वाला syrup है oral suspension है 60 ml की packing में बच्चों के लिए यह आता है इसकी जो packing है वो 60 ml की है यहां भी आप देख सकते है RX medicine है prescription वाली medicine है तो कभी भी आपको खुद से नहीं देनी है तो यह आपको हमेशा ध्यान रखना है अब थोड़ा सा समझ लेते हैं कि अगर माली जी आपके बच्चों को इस तरह की medicine डॉक्टर ने दी है और आप दे रहे हैं तो उस समय अगर बच्चों को कोई undesirable side effect आते हैं यानि बच्चों को कुछ अंचाही चीजें सो होती हैं दिखती हैं आपको जैसे की बच्चों को diarrhea दस्त लग जाते हैं बच्चों को कब जब होने लगती है उल्टी बगेरा करते हैं बच्चे और बच्चे जो है nervous feel करते हैं रोते हैं साथ में और उनको जो है कुछ unwanted जो effect आते हैं जो की नहीं आने चाहिए और आपको लगता है वो लगतार बने हुए हैं तो उस समय आपको इस medicine को ब्रोक देना है इसको बंद कर देना है और डॉक्टर को तुरंत जो है आपको inform करना है और साथी साथ डॉक्टर जिस तरह से फिर आपको further बोलते हैं कि आपको जो भी डॉक्टर बताते हैं माली जी डॉक्टर ने मैं आपको example के तौर पर बता रहा हूँ कि अगर डॉक्टर ने कहा आप धाई ml syrup दे दीजे तब आपको धाई ml syrup मापके देना होता है आपको कम या जादा नहीं करना है तो ये चीजों का आपको ध्यान रखना है कुछ safety tips का आपको ध्यान रखना है बच्चों की पहुँद से medicine को दूर रखना है इसको धूल दूप, moisture, sunlight वगरा से बचाना है ताकि medicine खराब ना हो और बहुत दिन तक रखी हुई medicine बच्चों को यूज नहीं करानी है अगर medicine एक दो महिना एक महिना हो जाता है medicine को open करने के बाद तो उसके बाद use कर लेना चाहिए और अगर use नहीं होती है तो उसको fake देना चाहिए next time फिर आपको नई medicine खरीदनी चाहिए दोस्तो साथ ही साथ अगर हम बात कर ले आपको और क्या ध्यान रखना है तो जो allergy अगर बच्चे इस तरह की medicine से अगर उनको कोई allergy हुई है पहले ऐसी medicine लेने से तो डॉक्टर को बता दें उनको फिर ये medicine ना दें क्योंकि उनको फिर से allergy हो सकती है और फिर problem और भी ज़्यादा बढ़ सकती है दोस्तो ये OTC product नहीं है यानि over the counter आप इसको नहीं खरीच सकते ये एक prescription वाला product है तो prescription पर ही आपको देना है OTC product की तरह इसका use नहीं करना है तो दोस्तो ये सारी चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है और ये medicine डिलो पास के सासाथ मेफटल इसपास भी suspension के नाम से आती है cycloparm syrup के नाम से भी market में आती है तो ये अगर डिलो पास के नाम से नहीं मिल पाती है तो और भी brand name है जिनके नाम से ये market में आपको मिल जाती है और आप इसको लेकर अपना काम चला सकते हैं क्योंकि दोस्तों उनमें same composition होता है यानि दोनों के अंदर दवाई same होती है तो बस यह आपको ध्यान रखना है और साथी साथ यह generic name से भी आती है generic name वाली दवाईयां branded के compare में थोड़ी सस्ती होती है जिससे कि आपके पैसे भी save हो सकते है तो guys यह इस तरह से जानकारी थी इस डिलोपास syrup के वारे में मैं आसा करता हूँ दोस्तों जानकारी अच्छी लगी है और दोस्तों जापको लगता है कि जानकारी आपके काम की है आपको अच्छी लगी है तो like करने share करने वीडियो को और channel को subscribe करके घंटे के बटन को दबा दें दोस्तों क्योंकि आप घंटे के बटन को दबा देते हैं तो आपको नए नए notification मिलते हैं और आप like share करते हैं तो हमें motivation मिलता है अच्छी अच्छी जानकारी वाले वीडियो बनाने के लिए तो guys safe रहिए अपना ख्याल रखिए अखते रहिए आपका अपना YouTube channel Unique Medicine तो आप से मिलते हैं एक नए वीडियो में नए जानकारी के साथ तब तक मैं अपने सब्दों को ब्राम लेता हूँ आप से बिदा लेता हूँ जै हिंद जै भारत साथियो